इस कार्यक्रम के प्रायोजक Shah maternity and eye hospital private limited, Ramkatora, Varanasi.
क्या आप इंटर साइंस से करने के बाद मेडिकल फील्ड से जुड़ना चाहते हैं, जहां आपके पास सरकारी नौकरी या स्वरोजगार का अवसर हो? तब आइए वाराणसी इंस्टीट्यूट ऑफ ऑप्टोमेट्री में, जहां है यूपी स्टेट मेडिकल फैकल्टी द्वारा मान्यता प्राप्त diploma in optometry paramedical course. इस कोर्स में आंखों की पूरी जांच का प्रशिक्षण विश्व के सबसे अत्याधुनिक उपकरणों के साथ। बीसवें बैच का प्रवेश आरंभ। अब क्या घबराना, जब शाह हॉस्पिटल है आपके साथ, रामकटोरा, वाराणसी।
आपने सुना ब्लेडलेस लेसिक टेक्नोलॉजी के बारे में?
हाँ हाँ सुना है। वाराणसी में ब्लेडलेस लसिक टेक्नोलॉजी को लाए हैं शाह हॉस्पिटल। ये चश्मा हटाने की सबसे एडवांस तकनीक है, जिससे परेशानी हो कम और रिजल्ट मिले बेहद अच्छा।
आपकी नजर को नजर न लगे। शाह हॉस्पिटल, रामकटोरा, वाराणसी।
श्रोताओं नमस्कार। आज हमारे कार्यक्रम आरोग्यम का विषय है नवजात शिशुओं से संबंधित बीमारियां और हमारे इस कार्यक्रम में आज खास तौर से आमंत्रित हैं बाल रोग विशेषज्ञ डॉक्टर अमित जैन। डॉक्टर साहब, आपका स्वागत है।
नमस्कार, मैं डॉक्टर अमित जैन, वरिष्ठ बाल रोग विशेषज्ञ।
डॉक्टर साहब, कार्यक्रम में हमारा विषय जो है उसके बारे में हम लोग बातचीत करेंगे और फिलहाल चूंकि श्रोताओं के फोन कॉल आने शुरू हो गए तो उन्हीं के सवाल से कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं। जी, कार्यक्रम आरोग्यम।
हेलो, नमस्कार।
नमस्कार
अरुण जी, मैं चंदवा का घाट और जिला जौनपुर तहसील केराकत से बोल रहा हूँ, पंकज गोस्वामी।
जी पंकज जी, बाल रोग विशेषज्ञ डॉक्टर अमित जैन हमारे साथ हैं आज इस कार्यक्रम में। अपना सवाल आप पूछें।
जी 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 सर से मैं यही कहना चाह रहा हूँ सर, एक मेरा साल भर का बच्चा है और मेरे भाई का बच्चा है जो कि वो उसमें कुछ दिन पहले उसको जो कि गिर उर गया था, चोट लग गया था। डॉक्टर साहब, सबसे बड़ी बात यह है कि उसकी जो लेटरिन हो रही है वो चीज़ कंट्रोल में क्यों नहीं हो रही?
देखिए, सबसे पहली बात तो यह है कि किसी भी चीज़ को बगैर देखे बहुत कुछ स्पष्ट नहीं कहा जा सकता है कि जैसे आपका प्रश्न है कि उस बच्चे की लैट्रिन हो रही है तो क्यों नहीं रुक रही है, तो इसके बहुत सारे कारण हैं।
जी
बच्चे का विकास कैसा है, बच्चे का वज़न कैसा है, एक साल के बच्चा है तो उसका वज़न कैसा है, उसको कोई इन्फेक्शन तो नहीं है, कोई उसको दूध का इंटॉलरेंस तो नहीं है, इस तरह की चीज़ें हैं बहुत सारी जिसके कारण से किसी किसी बच्चों की जो डायरिया होता है, जो लूज मोशन होते हैं, वो जल्दी नहीं रुकते हैं।
जी डॉक्टर साहब, थोड़ा सा मैं, मैं आपसे ये कह रहा हूँ, जैसे वो भर्ती है फिलहाल में, जैसे एक हमारे नज़दीकी स्वास्थ्य केंद्र है उसमें मतलब हम भर्ती किए हैं, तो डॉक्टर साहब बता रहे हैं कि मतलब कि अंदर मतलब बता रहे हैं कोई अंदर चोट वोट होगा, इसीलिए मतलब थोड़ा सा ऐसा, मगर कुछ समझ में नहीं आ रहा है।
बच्चा किसी भी स्वास्थ्य केंद्र में भर्ती है, पीएचसी में, सीएचसी में भर्ती है, तो आप थोड़ा सा निश्चिंत रहें, वहाँ के डॉक्टर्स उसको भली भांति देखेंगे, जो उसके लिए उचित हो सकता है वो सब वो लोग कर रहे होंगे। पर कभी-कभी बच्चे कुछ अपना समय लेते हैं। जो डायरिया होता है, लूज मोशन होते हैं, ये ऐसा नहीं कि तुरंत ही रुक जाते हैं। ये वायरल डायरिया होता है, किसी किसी को तीन दिन चार दिन लगता है। और बेसिकली जो भर्ती करने का जो कारण होता है हॉस्पिटल्स में, लूज मोशन में, डायरिया में, कि बच्चे को पानी की कमी ना होने पाए, इलेक्ट्रो इलेक्ट्रोलाइट्स की कमी नहीं होने पाए। तो भर्ती करके आईवी फ्लूइड्स लगाया जाता है हॉस्पिटल में, तो जिससे कि वो डिहाइड्रेटेड ना हो और उसका हाइड्रेशन मेंटेन है और जो लूज मोशन है वो समय से धीमे धीमे किसी को तीन दिन, किसी को चार दिन, दो दिन में अधिकतर ठीक हो जाती है।
ठीक है डॉक्टर
जी, बहुत शुक्रिया आपने फ़ोन किया कार्यक्रम में।
जी नमस्कार।
नमस्कार।
डॉक्टर साहब, इससे पहले कि हम लोग आगे बढ़ें और श्रोताओं के और कॉल लें, पहले ये हम लोग जानना चाहेंगे कि नवजात शिशुओं से जुड़ी मुख्य रूप से ऐसी कौन सी परेशानियां या बीमारियां हैं और उनमें अभिभावकों को किस तरह से सतर्कता बरतनी चाहिए।
देखिए, नवजात शिशु में जो सबसे बड़ी बीमारियां होती है, जो सबसे पहले ऊपर पे आती है, वो होती है सेप्सिस।
जी।
सेप्सिस का मतलब होता है कि बच्चों में इन्फेक्शन हो जाना है। जब इन्फेक्शन कुछ ज़्यादा बढ़ जाता है तो उसको मेनिंजाइटिस या दिमाग से
जी जी। और कई बार जैसे आजकल सामान्य तौर पर जब सिजेरियन जैसे भी प्रसव हो रहे हैं किसी कारण से, तो ऐसे में कई बार जॉन्डिस या पीलिया की भी शिकायत तुरंत होती है। ये इन्फेक्शन की वजह से है या फिर पहले से रहता है?
ये बिल्कुल बहुत अच्छा प्रश्न है आपका। ये जॉन्डिस होती है, जो फिजियोलॉजिकल जॉन्डिस होती है, वो दस बच्चों में से पाँच बच्चों में पाई जाती है। ये एक फिजियोलॉजिकल जॉन्डिस होती है। इसका कारण ये होता है कि बच्चों का जो लीवर होता है उतना परिपक्व नहीं होता, उतना मैच्योर्ड नहीं होता है। बहुत ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं होती। उस बच्चों को नर्सरी में रख के फोटोथेरेपी दी जाती है और अधिक से अधिक दो से तीन दिन या चार दिन में वो बच्चे पूर्ण रूप से स्वस्थ हो जाते हैं।
जी जी। और आमतौर पे आजकल तो चूंकि इंस्टीट्यूशनल जो डिलीवरी हो रही है, यानी कि लोग अस्पतालों में ही, नर्सिंग होम में ही डिलीवरी हो रही है, तो बहुत सारी चीज़ों को लेकर वहाँ ख्याल रखा जाता होगा। लेकिन जब भी जैसे कोई नया मेहमान या बच्चा अपने परिवार में आता है और उसके बाद ख़ास तौर से जैसे जो माँ बाप हैं, चूंकि उन्होंने इस बारे में कोई पहले से अनुभव नहीं है, तो उन्हें किन चीज़ों को लेकर के घबराना नहीं चाहिए। जैसे ऐसी कोई स्थिति आए तो ख़ासतौर से कई बार ये कहा जाता है कि बच्चे पैदा होते ही रो रहे हैं कि नहीं, या फिर देर से रोते हैं, ये चीज़ें इसके बारे में मिथ है या फिर ये हकीकत है?
ये एक सृष्टि का नियम है कि अगर बच्चा पैदा होने के बाद धरती पे आते ही वो रो दे तो समझ लीजिए आप अभिभावक के माता पिता के सब कष्ट अधिकतर दूर हो जाते हैं।
जी। हम्म हम्म हम्म।
उसका मेन कारण है कि अगर जब बच्चा रो देता है तो खून का प्रवाह दिमाग में पूरी तरीके से पहुंचता है, लंग्स हमारा खुलता है, सांस लेता है और बच्चा रोता है। तो हम मान के चलते हैं ये बच्चा स्वस्थ और अच्छा है, जिसको आगे चल के दिमागी दिक्कत होने की बहुत कम से कम संभावना पॉइंट वन परसेंट।
जी। हम्म हम्म।
पर जो बच्चे तुरंत नहीं रो पाते हैं, जिनको ऑक्सीजन की मात्रा कुछ कम हो जाती है या ऑक्सीजन दिमाग में नहीं पहुंच पाता है, उनको हम बर्थ एनॉक्सिया कहते हैं।
जी।
उन बच्चों में ज़रूर कोई ना कोई दिक्कत आने की आगे भविष्य में होने की संभावना होती है। पर यह नहीं कि सभी में हो जाएगा, ये डिपेंड करता है कि किस लेवल पे है, कितनी देर बाद रोआ है, क्या है, और कोई इन्फेक्शन तो नहीं है, बहुत सारी चीज़ें हैं। पर मोटा मोटा ये समझा जाए, अगर बच्चा तुरंत रो दिया है तो आप मान के चलिए ईश्वर की कृपा से वो स्वस्थ और सबसे ज़रूरी है कि वो दिमागी तौर पे स्वस्थ है।
जी, इसका यानी वैज्ञानिक आधार ये है।
बिल्कुल है, बिल्कुल है।
इस बीच एक श्रोता का कॉल है डॉक्टर साहब।
हाँ मैं रतिनाथ त्रिपाठी बात कर रहा हूँ कोटवा कपिलधारा सराय मोहाना से।
जी जी, नमस्कार। और डॉक्टर साहब से सवाल पूछें अपना।
डॉक्टर साहब मेरा सवाल भी है और एक सुझाव भी है। जैसे आजकल के बच्चे जो है बहुत देर रात तक जगे रहते हैं और सुबह देर से उठते हैं और उनका कोई टाइम टेबल नहीं रहता है न खाने का न इससे उनको बहुत सारी बीमारियां होती हैं जैसे पेट वगैरह भी ठीक नहीं रहता। छोटे छोटे बच्चों की बात बता रहा हूँ। तो इसके लिए सर आपका क्या कहना है?
नमस्कार त्रिपाठी जी, आपका बड़ा वाजिब प्रश्न है कि बच्चे आजकल देर रात तक पढ़ते हैं या कुछ बच्चे जो होते हैं पढ़ते हैं के साथ साथ वीडियो गेम या इस तरह की चीज़ें भी करते रहते हैं और देर से सोते हैं। तो अगर देर से सोएंगे तो उनका दिमागी विकास बहुत स्वस्थ नहीं रहेगा, उनकी पाचन क्रिया स्वस्थ नहीं रहेंगी, हैं, उनको डाइजेस्टिव सिस्टम अच्छा नहीं रहेगा, तो जिससे कि वो कम खाना, भूख नहीं लगना, चिड़चिड़ाहट बने रहना, इस तरह की दिक्कतें कम ज़्यादा कम ज़्यादा रहेंगी।
जी।
पर इसके लिए जो समाधान है वो माता पिता ही हैं कि उनकी इस तरह की दिनचर्या बनाएं, उस पर इतना ध्यान रखें, जिस इतनी पेरेंटिंग दें कि वो अपना समय से हर चीज़ें क्रियाएं करें और लाइफ को हेल्दी फूड और डिसिप्लिन तरीके से रहें।
हाँ एक तो फास्ट फ़ूड का चलन इतना हो गया है कि
बिल्कुल सही, जब बच्चे फास्ट फूड खाने खाएंगे, समय से सोएंगे नहीं, रात तक देर तक पढ़ेंगे या देर तक कोई गेम खेल रहे हैं तो उनका पाचन नहीं काम करेगा।
और इससे उसको
तो जब पाचन नहीं काम करेगा तो किसी किसी बच्चों में कॉन्स्टिपेशन होने की शिकायत होती है, तो इस तरह की चीज़ें रहती हैं। तो इसके लिए यही है कि बच्चे को अधिक से अधिक हरी सब्जियों दें, उसको तरल पदार्थ ज़्यादा दें, बाज़ार की चीज़ों का परहेज रखें और जैसे आपने कहा कि भाई फास्ट फूड हो गया, पिज़्ज़ा, बर्गर, कोई भी जंक फूड हो गया, उनसे सबसे बचाव करें, कोल्ड ड्रिंक वोल्ड ड्रिंक सबसे बचाव करें।
जी जी जी, शुक्रिया रतिनाथ जी।
डॉक्टर साहब नमस्कार बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
हम लोगों ने जॉन्डिस के बारे में बात की, अभी आप मेनिनजाइटिस और थोड़ा सा न्यूमोनिया जो जिसकी चर्चा प्राय होती है कि नवजात शिशुओं को न्यूमोनिया की समस्या हो जाती है, फेफड़े में संक्रमण जैसा आपने भी अभी कहा, तो इसके लक्षण क्या है और पता कैसे चलता है? जैसे अगर अस्पताल में जब तक है तब तक मालूम हो जाए, कई बार चार छः दिन बाद घर में लाने के बाद इस तरह की समस्याएं आती हैं।
नवजात शिशु में निमोनिया एक बहुत बड़ा कारण होता है बच्चों में, और ये उन बच्चों में ज़्यादा होता है जो प्री मैच्योर्ड बच्चे होते हैं।
जी।
जो प्री मैच्योर्ड बच्चा होता है उसका लंग्स पूरी तरह से डेवलप नहीं हो पाता है, विकसित नहीं हो पाता है, और उसको कभी-कभी इन्फेक्शन की वजह से, लंग्स में संक्रमण होने की वजह से उसको बुखार आना, आना तेज़ तेज़ सांस चलना, हल्पा जिसको हम लोग बोलते हैं, हल्पा चलना या रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस तेज़ हो जाना, ये सब चीज़ें होती हैं।
जी। हम्म।
और हमको या अभिभावक को कैसे पता चले कि हमारा बच्चा स्वस्थ नहीं हो है या कोई उसको दिक्कत हो रही है या बीमारी से ग्रसित होता जा रहा है।
जी। हम्म हम्म।
छोटे बच्चों को ऐसे पकड़ पाना बड़ा मुश्किल होता है।
हाँ, क्योंकि वो बच्चे बताते बता भी नहीं सकने की स्थिति में नहीं होते, वो बिल्कुल अनुमान ही लगाना है।
कुछ
हम्म।
बिल्कुल बिल्कुल। तो इसके लिए जो माताएं होती हैं वो ही उनकी सबसे पहली प्रथम डॉक्टर है। अगर बच्चा, कोई भी बच्चा जो पहले स्वस्थ था, ठीक ठाक दूध पी रहा था, हाथ पैर फेंक रहा था, रो रहा था, उसका परफ्यूजन कलर जो टोन था वो सब अच्छा था, वो धीमे धीमे स्वस्थ, वो सुस्त होने लगता है।
जी जी।
वो सुस्त हो जाएगा, हल्का बुखार आएगा, पेशाब की मात्राएं कम होती जाएंगी। जैसे पेशाब पहले शुरू में पाँच छः बार करता था, फिर वो धीमे धीमे कम करेगा। बच्चा दूध नहीं खींचेगा, जो सबसे बड़ी चीज़ है जो माताएं जो पकड़ सकती हैं कि बच्चा पहले तो बहुत अच्छा दूध खींच रहा था, पर अब वो दूध पीना कम कर दिया है।
जी। हम्म हम्म।
दूसरा, उसकी धड़कन थोड़ी तेज हो जाएगी, सांस की रफ्तार तेज हो जाएगी, तो जो हमारी सांस की रफ्तार तेज होती है जिसको हम लोग रेस्पिरेटरी रेट बोलते हैं, वो तेज चलने लग जाएगी।
जी। हम्म हम्म।
फिर इन सब चीज़ों से जब और ऊपर आ जाएंगे, मतलब कि और बीमारी ग्रसित होती जा रही है, हम यहाँ पे भी उसको नहीं पकड़ पाए या हम उसको डॉक्टर के पास नहीं ले पाए, तो फिर वो धीमे धीमे कराहने लग जाएगा, सांस लेगा इसलिए
हम्म हम्म हम्म, यानी ये इसका एहसास किया जा सकता है कि उसके छाती में, सीने में जकड़न है।
इस तरह की चीज़ें होने बिल्कुल बिल्कुल इसको पकड़ा, जकड़न हो रही है, दूध नहीं खींच रहा है, सांस लेने में, और फिर अगर और इससे थोड़ा सा ऊपर जाएगा तो बच्चे का जो कलर है, जो एकदम पिंक होना चाहिए, लाल होना चाहिए, वो धीमे धीमे नीला नीला सा भी पड़ने लग जाएगा, क्योंकि उसको लंग्स में ऑक्सीजन की मात्रा उतनी नहीं पहुंच पा रही है जितनी की होनी चाहिए।
जी जी। हम्म हम्म। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि ऐसा कोई भी लक्षण हो तो तुरंत शुरुआत में ही किसी बाल रोग विशेषज्ञ से संपर्क और परामर्श लिया जाए।
क्या आप इंटर साइंस से करने के बाद मेडिकल फील्ड से जुड़ना चाहते हैं, जहां आपके पास सरकारी नौकरी या स्वरोजगार का अवसर हो? तब आइए वाराणसी इंस्टीट्यूट ऑफ ऑप्टोमेट्री में, जहां है यूपी स्टेट मेडिकल फैकल्टी द्वारा मान्यता प्राप्त diploma in optometry paramedical course. इस कोर्स में आंखों की पूरी जांच का प्रशिक्षण विश्व के सबसे अत्याधुनिक उपकरणों के साथ। बीसवें बैच का प्रवेश आरंभ। अब क्या घबराना, जब शाह हॉस्पिटल है आपके साथ। रामकटोरा, वाराणसी।
आपने सुना ब्लेडलेस लेसिक टेक्नोलॉजी के बारे में?
हाँ हाँ सुना है। वाराणसी में ब्लेडलेस लसिक टेक्नोलॉजी को लाए हैं शाह हॉस्पिटल। ये चश्मा हटाने की सबसे एडवांस तकनीक है जिससे परेशानी हो कम और रिजल्ट मिले बेहद अच्छा।
आपकी नजर को नजर न लगे। शाह हॉस्पिटल, रामकटोरा, वाराणसी।
डॉक्टर साहब, इस बीच एक फोन हमारे श्रोता का है।
हेलो सर, नमस्कार।
जी जी जी। कार्यक्रम आरोग्यम में स्वागत है आपका। नाम बताएं और कहां से बात कर रहे हैं आप?
जी, मेरा नाम विश्वनाथ चौबे है।
जी।
मैं बनारस से ही सत्यम नगर से बोल रहा हूँ।
जी जी। बाल रोग विशेषज्ञ डॉक्टर अमित जैन हमारे साथ हैं, आप अपना प्रश्न पूछें।
छोटा सा बच्ची है तो मिट्टी वगैरह बहुत खाने पर प्रयास करती है।
जी चौबे जी, कुछ कुछ बच्चों की आदत हो जाती है मिट्टी खाने की, सीमेंट खाने की, जो घर में पुट्टी होती है उस तरह की चीज़ों को खाने की।
हाँ हाँ सीमेंट को चुरा के खाती है जी।
कितने साल की बच्ची है वो?
वो ढाई साल की।
ढाई साल की है। तो कभी कभी इस तरह की, इस तरह की दिक्कत को हम लोग पाइका बोलते हैं, जिसमें बच्चे मिट्टी खाना, सीमेंट खाना, कोई पुरवा होता है उसको चाटना या मिट्टी चाटते रहते हैं। तो किसी किसी बच्चों में आयरन की कमी की हो जाने की वजह से भी इस तरह की चीज़ें होती हैं। आप उसको आयरन का सिरप पिलाएं और मुझे लगता है ये पिलाएं और देखें और फिर किसी भी अपने बाल रोग विशेषज्ञ को एक बार मुझसे उनसे सलाह लें।
ठीक ठीक है।
जी जी, बहुत शुक्रिया आपने फोन किया। हेलो, कार्यक्रम आरोग्यम।
नमस्कार।
नमस्कार, स्वागत है आपका प्रोग्राम में। नाम बताएं और कहां से बात कर रहे हैं आप?
पहाड़िया अशोक विहार कॉलोनी फेज टू, श्रोता दंपति रमा अनिल गुप्ता गोंड।
बिल्कुल गुप्ता जी, आपको तो हमारा विषय पता ही होगा क्योंकि आप हमारे बहुत ही नियमित श्रोता हैं। अपना सवाल डॉक्टर अमित जैन से पूछें।
जी डॉक्टर साहब को भी नमस्कार है।
गुप्ता जी नमस्कार।
जी सर, सवाल ये है कि आजकल जो नवजात शिशु पैदा होते हैं तो मैंने अक्सर देखा है और मेरे पोते के साथ भी हुआ था कि पैदा होने के तुरंत 24 घंटे बाद पता चला जॉन्डिस का शिकार है वो।
बिल्कुल बिल्कुल सही कहा आपने। पर जो बच्चे आजकल जो पैदा होते हैं या पहले भी पैदा होते थे, तो ऐसा नहीं कि वो आजकल ऐसा होने लग गया, पहले भी ऐसा ही था और आज भी ऐसा ही है और आने वाले समय में भी ऐसा ही रहेगा। क्योंकि जो बच्चे जब पैदा होते हैं तो उनका जो लीवर होता है वो पूरी तरह से परिपक्व नहीं होता है, और जब लीवर पूरी तरह से मैच्योर्ड नहीं होता है और लीवर ही काम करता है जॉन्डिस के लिए, तो उन बच्चों में या दस में से पाँच बच्चों में ये पीलिया होने की संभावना कम ज़्यादा कम ज़्यादा रहती है। और ये पीलिया बेसिकली तीसरे चौथे पांचवें दिन ज़्यादा आता है, पहले दूसरे तीसरे दिन उतना नहीं रहता है। और तीसरे चौथे दिन जब बच्ची समझ लीजिए नॉर्मल डिलीवरी हुई और 24 घंटे से 48 घंटे बाद छुट्टी हो जाती है, डॉक्टर भी बोलता है कि सब ठीक है, माता पिता भी खुश, सब ठीक है। फिर पांचवें दिन छठे दिन जब वो दिखाने आता है तो वो डॉक्टर बोलता है अरे इसको तो देखो पीलिया के लक्षण हो रहे हैं। फिर हम जांच कराते हैं तो जांच में पीलिया थोड़ा सा बढ़ा हुआ निकलता है। तो इसमें किसी प्रकार से परेशानी की बात नहीं है। इसमें बच्चों को भर्ती करके कुछ फोटोथेरेपी दी जाती है और अधिक से अधिक तीन दिन चार दिन में बच्चे स्वस्थ और ठीक हो जाते हैं।
सिंथेटिक में जब सब उसको फायदा ही करता है कि आगे चल के कोई उसका माइनस पॉइंट भी है।
बिल्कुल भी उसका साइड इफेक्ट नहीं है और उसके फायदे के लिए ही है, ठीक है। उसमें किसी भी प्रकार का कोई भी साइड इफेक्ट एक परसेंट भी नहीं होता है।
मतलब अक्सर ही देखा है कि ये प्रक्रिया चल रही है, बच्चा पैदा हो रहा है, उसको जॉन्डिस है, उसको आईसीयू में ले जाना है, 24 घंटे 48 घंटे रखना है। तो इसी बारे में थोड़ी जिज्ञासा थी, मैंने कहा
नहीं नहीं नहीं, बिल्कुल सही है। और देखिए इसमें कोई ऐसा नहीं है, ये बहुत साइंटिफिक है। किसी डॉक्टर को लगा इसको पीलिया है, वो पहले जांच कराएगा, जांच में आ जाएगा कि भाई इसको पीलिया है तो कितना पॉइंट पीलिया है। अगर उसको लगता है कि ये इसमें इसको फोटोथेरेपी रखने की जरूरत नहीं है तो नहीं बोलेगा।
हाँ
अगर उसको लगेगा कि है और वो एकदम साइंटिफिक है कि उसकी रिपोर्ट आप भी तो देखेंगे।
घर पे आ जाते हैं और दादी अम्मा कहते हैं कि बच्चे को धूप दिखाना है, तो नवजात शिशु को कितना मतलब किस तरीके से धूप दिखाएं कि उसको नुकसान ना हो, बाहर के वातावरण में बैक्टीरिया बहुत है, वायरस।
बिल्कुल, बहुत अच्छा प्रश्न है। ये भी हमारी मिथ है इस तरह की हम लोग सोचते हैं कि बच्चे को सवेरे की धूप दिखाने से पीलिया नहीं होगा। ये सब भ्रांतियाँ गलत हैं और इससे कुछ भी फर्क नहीं पड़ता है। नुकसान क्या हो सकता है कि समझ लीजिए, क्योंकि आदमी, जैसे मैंने कहा कि किसी ने कहा कि भाई इसको धूप दिखाओ, अब धूप तो सुबेरे निकलेगी या थोड़ा लेट निकलेगी, सर्दियों का समय है, हम सिर्फ एक चीज़ का ध्यान देंगे यार धूप दिखा दें, पर धूप के साथ साथ हवा तेज चल रही है, सर्दी है, तो उसको सर्दी पकड़ लेगा छोटे बच्चे को। दूसरा, आपने खुद ही कहा कि संक्रमण बाहर ले गए, इन्फेक्शन हो गया, तो इससे वो उसको नुकसान ही होगा, फायदा कुछ भी नहीं है।
जी।
बहुत बहुत धन्यवाद। आरोग्यम यही भ्रांतियां दूर करने के लिए प्रोग्राम को मैं साधुवाद और आप लोगों को प्रणाम।
बहुत बहुत शुक्रिया अनिल जी, आपने फोन किया।
बहुत बहुत धन्यवाद।
नमस्कार। अभी चर्चा भी चल रही थी और बहुत सारे आजकल प्री मैच्योर बच्चे होते हैं, तो आम बच्चे जो सामान्य अवधि के बाद पैदा होते हैं और कई जो प्री मैच्योर होते हैं, दोनों में अलग अलग प्रकार की किस तरह की सावधानी बरतनी चाहिए और क्या समस्याएं प्री मैच्योर्ड बच्चे में होती हैं और उसको लेके क्या जागरूकता होनी चाहिए?
देखिए, जो प्रीमेच्योर्ड बच्चे होते हैं वो बहुत ही नाजुक होते हैं। प्रीमेच्योर्ड कोई भी बच्चा जो थर्टी सिक्स वीक से कम का है वो प्रीमेच्योर टीम के अंदर आ जाता है।
जी।
अब वो बच्चा मान लीजिए एक किलो दो सौ ग्राम का है, एक किलो तीन सौ ग्राम का है, तो इसके अंदर क्राइटेरिया है प्रीमेच्योर्ड में low birth weight, very low birth weight, extremely low birth weight. तो हम मान के चलते हैं कोई भी बच्चा 1.5 केजी का है, प्रीमेच्योर्ड बच्चा है, और एक सामान्य बच्चा जो पैदा होता है one point two point seven, two point eight K G का होता है।
जी।
तो जो बच्चे प्रीमेच्योर्ड होते हैं, जो 1.5 केजी के वेट के हैं या 1.8 से जो भी कम है, तो उनको बीमारियां का संक्रमण होने की संभावनाएं बहुत ज़्यादा होती हैं।
जी।
उनके शरीर के जो अंग होते हैं, जैसे कुछ ऑर्गन्स होते हैं, हार्ट है, लंग्स है, ये उतने परिपक्व नहीं होते हैं, इनका पाचन डाइजेस्टिव सिस्टम है, तो ये उतने परिपक्व नहीं हो पाते हैं, तो वो उतना अच्छा काम नहीं करते हैं। बट बच्चे का बॉडी वेट कम होता है, तो ये बच्चे बॉडी से वाटर इवेपोरेशन जल्दी करते हैं, तो उनको जल्दी ठंडे पड़ जाते हैं, तो इनको टेम्परेचर मेंटेन करना बहुत ज़रूरी होता है।
तो इस तरह के बच्चों को कितनी अवधि तक या उस अवधि तक जब तक कि सामान्य प्रसव के जो हफ्ते होते हैं या दिन होते हैं, तब तक क्या इन्हें उस तरह के केयर यूनिट में रखा जाता है और उस बीच उसकी जो माँ है वो कहाँ रहती है और देखभाल किस तरह से होती है और क्या अभिभावक बिल्कुल पूरी तरह से उसे नर्सिंग होम या अस्पताल पर निश्चिंत हो सकते हैं बिना अपनी देखरेख के?
बिल्कुल, जो न्यूनेटल इंटेंसिव केयर यूनिट जो बनी है राजकीय स्वास्थ्य केंद्र में, गवर्नमेंट हॉस्पिटल में, ये संपूर्ण रूप से सक्षम है।
जी।
कोई भी बच्चा अगर प्रीमेच्योर बेबी पैदा होता है, सरकार द्वारा जो एन आई सी यू चल रही हैं, एस एन आई सी यू चल रही हैं, भले ही वो बी एच यू में है, दीनदयाल हॉस्पिटल में है, कबीर चौरा में है। ये सब नवजात बच्चों के और जो प्री मैच्योर बच्चे हैं उनका बड़ी अच्छी तरीके से, पूरी तरीके से ध्यान रखा जाता है। जो वहाँ का डॉक्टर्स, वहाँ का नर्सिंग स्टाफ, नर्सेज हैं।
तो लगभग कितने अवधि तक उन्हें वहाँ रखा जाता है और एक बार जब वो छूट जाते हैं वहाँ से तो क्या वो पूरी तरह सामान्य बच्चों की तरह होते हैं या फिर उसके बाद भी गार्जियन को कुछ उसमें सावधानी बरतनी होती है?
बेसिकली जब वो ठीक हो जाते हैं तो उनमें किसी भी प्रकार से कोई दिक्कत नहीं होती, एक समान बच्चे की तरह ही होते हैं। ये बात अलग है कि जिस बच्चे का वज़न थोड़ा सा कम है तो वो उसका वज़न धीमे धीमे ही बढ़ता है औरों के मुकाबले। जैसे कि वो जो कोई बच्चा 1.5 केजी का पैदा हुआ और कोई बच्चा 3 केजी का पैदा हुआ है, तो तीन महीने बाद उस बच्चे का वज़न पाँच, जो स्वस्थ बच्चा है उसका पाँच से छः किलो वज़न हो सकता है, और जो बच्चा कम प्रीमेच्योर पैदा हुआ था तो उसको तीन महीने के बाद उतना वज़न नहीं बढ़ेगा। जैसे 1.5 पे हुआ तो 1.7 हो सकता है, वन, 1.8 के आसपास हो सकता है। ये बच्चे को उस समय तक रखा जाता है जब तक कि बच्चा अपने आप से दूध पीने नहीं लग जाए, उसके
हम्म हम्म यानी उसके जो ऑर्गन्स हैं, जो उसकी जो टेंडेंसीज है जो सामान्य बच्चों में होने चाहिए वो दिखने लगे और वो लगे कि अब ठीक ठाक है तो जी।
बच्चे, हाँ, उसके वाइटल्स ऑर्गन ठीक हो जाएं, उसके दूध अच्छा खींच रहा है, वो ऑक्सीजन के बगैर सांस ले रहा है और सांस ठीक चल रही है, हार्ट रेट ठीक चल रहा है, दूध अच्छा पी रहा है, यूरिन स्टूल सही तरीके से पास कर रहा है, उसका पेट नहीं फूल रहा है, कोई फीवर नहीं आ रहा है, तो वो एक ठीक है, वो छुट्टी लायक होता है।
हम्म हम्म। जी।
क्या आप इंटर साइंस से करने के बाद मेडिकल फील्ड से जुड़ना चाहते हैं, जहां आपके पास सरकारी नौकरी या स्वरोजगार का अवसर हो? तब आइए वाराणसी इंस्टीट्यूट ऑफ ऑप्टोमेट्री में, जहां है यूपी स्टेट मेडिकल फैकल्टी द्वारा मान्यता प्राप्त diploma in optometry paramedical course. इस कोर्स में आंखों की पूरी जांच का प्रशिक्षण विश्व के सबसे अत्याधुनिक उपकरणों के साथ। बीसवें बैच का प्रवेश आरंभ। अब क्या घबराना, जब शाह हॉस्पिटल है आपके साथ। रामकटोरा, वाराणसी।
आपने सुना ब्लेडलेस लेसिक टेक्नोलॉजी के बारे में?
हाँ हाँ सुना है। वाराणसी में ब्लेडलेस लसिक टेक्नोलॉजी को लाए हैं शाह हॉस्पिटल। ये चश्मा हटाने की सबसे एडवांस तकनीक है जिससे परेशानी हो कम और रिजल्ट मिले बेहद अच्छा।
आपकी नजर को नजर न लगे। शाह हॉस्पिटल, रामकटोरा, वाराणसी।
चर्चा हम लोग जारी रखेंगे। डॉक्टर साहब, एक फोन है इस बीच।
हेलो।
जी, फोन इन कार्यक्रम आरोग्यम है। डॉक्टर अमित जैन बाल रोग विशेषज्ञ हमारे साथ हैं।
हाँ।
आप अपना परिचय दें और फिर सवाल पूछें।
हाँ, हम वार्ड नंबर नौ पट्टी कला अरौरा जिला मिर्जापुर से कृष्ण मुरारी विश्वकर्मा बोल रहे हैं सर।
जी जी नमस्कार, सवाल पूछिए डॉक्टर साहब से।
नमस्कार। निमोनिया जो है बच्चों में अक्सर क्यों हो जाते हैं? अगर हो जाए तो उनका क्या करें कि जो है ना हो?
देखिए, ये निमोनिया जो होता है लंग्स के संक्रमण से हो जाता है।
जी।
बच्चों का या नवजात शिशु बच्चों का या छोटे बच्चों में संक्रमण लंग्स में हो जाता है तो इस तरह की बीमारी निमोनिया हो जाती है, क्योंकि उन बच्चों, छोटे बच्चों की प्रतिरोधक क्षमता थोड़ी कम होती है एज कंपेयर टू वयस्क और एडल्ट के मुकाबले, और ये उतना जल्दी समय भी नहीं देती।
हाँ।
जैसे थोड़ा सा भी निमोनिया हुआ तो उसकी तेज़ सांस चलने लग गई, उसको बुखार आने लग गया, खांसी हो गई, बुखार आ गया, और रात में सो नहीं पाना, रात में ज़्यादा खांसी आना, खांसी आते आते उसको उल्टी होना, तो इस तरह की चीज़ें होती हैं।
जी।
अब दूसरा प्रश्न है कि उसको कैसे बचाया जाए, तो इसमें जो इन्फेक्शन ना हो पाए, जैसे बच्चा अगर सर्दियां हैं तो सर्दी में ज़्यादा नहीं घूमे, हमारा पॉल्यूशन होता है उसके कारण भी है, तो कोई भी जैसे घर में कहीं पुताई हो रही है, कोई इस तरह की चीज़ें वहाँ नहीं जाए, तो ये वातावरण से रखना है, बच्चे को स्वस्थ रखना है, बच्चे को खान पान का ध्यान रखना है, इन सब चीज़ों से ही ये सब बीमारियों का बचाव हो सकता है।
जी हाँ। धन्यवाद सर।
नवजात शिशुओं को लेकर के और ख़ासतौर से टीकाकरण के बहुत सारे प्रोग्राम हैं, शेड्यूल हैं, तो हमारे श्रोताओं को किस प्रकार की जानकारी आप देना चाहेंगे कि नए जब बच्चे आते हैं परिवार में तो उनको कितनी अवधि तक और कौन-कौन से टीके लगाने चाहिए और उसको अवॉइड नहीं करना चाहिए, गंभीरता से लेना चाहिए?
देखिए, जो सबसे अच्छा विषय ज़रूर है ये, prevention is the best way to prevent the infection. तो बच्चों को पहले से ही टीका कराएं जिससे कि उसको आने में कोई आने वाले समय में कोई बीमारी ना हो।
जी।
और जब बच्चा पैदा होता है तो तीन टीके होते हैं उसको लगाए जाते हैं जन्म के बाद, जिसके अंदर बीसीजी होता है, ओरल पोलियो होता है और हेपेटाइटिस बी होता है।
हम्म हम्म।
ये सब टीके सरकारी अस्पताल में मुफ्त में उपलब्ध हैं और जब भी कोई बच्चा पैदा हो तो उसको 24 घंटे के अंदर ये तीन टीके लगाने चाहिए।
ये तो टीकाकरण की बात हो गई। स्तनपान कितने समय बाद और कब जो माँ है वो बच्चे को स्तनपान करा सकती है और उसको किस तरह की सावधानी स्तनपान कराने में बरतनी चाहिए?
Breast feeding is the best feeding.
जी।
इसमें नॉर्मल डिलीवरी होने के बाद आप तीन घंटे बाद बच्चों को ब्रेस्ट फीडिंग करा सकते हैं, स्तनपान करा। सिजेरियन में कुछ कुछ माताएं नहीं करा पाती हैं।
हम्म हम्म।
शुरू में दूध उतना अच्छा निकलता नहीं है, जो गाढ़ा दूध निकलता है उसको कोलेस्ट्रम बोलते हैं।
हम्म हम्म हम्म। जी।
तो बच्चे को वो एक अमृत तुल जैसा होता है, उसका ब्रेस्ट फीडिंग ज़रूर कराना चाहिए।
हम्म हम्म।
अब आजकल इस तरह के बैंक्स भी बन गए हैं, हैं जहाँ पे कोलेस्ट्रम आपको अवेलेबल हो जाता है, प्रिजर्व भी किया जाता है कोलेस्ट्रम को, मिल्क बैंक से वहाँ से कोलेस्ट्रम लिया जा सकता है,
जी। हम्म हम्म। यानी ये अस्पतालों और नर्सिंग होम में ये सामान्य प्रक्रिया है कि जो विशेषज्ञ हैं वो स्वयं ध्यान देते हैं कि ये बच्चे को मिल जाए।
मिल जाए। बिल्कुल।
तो नए जो बच्चे परिवार में आते हैं तो देखभाल के लिए कौन-कौन सी ज़रूरी चीज़ें हैं जो देखना चाहिए कि बच्चा वो सामान्य रहे और गिरे या चोट लगे, इस तरह की चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए?
बेसिकली नवजात बच्चे में या जो बच्चे छुट्टी होके घर आ जाते हैं, उनका जो मेन चीज़ों को ध्यान रखना है कि उनका टेम्परेचर मेंटेन रहे, है ना।
जी जी।
जैसे कि सर्दी का समय है तो ऐसा ना हो कि बच्चे को सर्दी लग जाए या ठंड के समय में उसको अच्छी तरीके से लपेटा नहीं गया है, वो ठंड खा जाए, ठंड खा जाएगा।
जी जी। तो कैसे वातावरण में या फिर उसका पहनावा कैसा हो? और कई बार लोग जैसे इतनी खुशी की स्थिति होती है कि जो आ रहा है बाहर से उसे छू रहा है, कई लोग चूमने का प्रयास करते हैं, गोद ले लेते हैं, तो इन बातों को लेकर के क्या सावधानियां बरतनी चाहिए?
देखिए, इन्फेक्शन से बच्चों को बहुत दूर रखना चाहिए।
हम्म हम्म।
इन्फेक्शन किसी भी कारण किसी की भी रूप में आ सकता है। कोई भी आदमी है, जैसे वो खुशी में बच्चे को ले रहा है, गोदी ले रहा है, चूम रहा है, अब उसको कॉमन कोल्ड है, सर्दी खांसी जुकाम बुखार है, तो वो अपना इन्फेक्शन उस नवजात बच्चे को दे सकता है। उनको जल्दी किसी को छूना नहीं चाहिए, ख़ासतौर से चूमना, किस करना, इन सबसे अवॉइड करना चाहिए और बहुत अच्छी तरीके से ढक के रखना चाहिए, क्योंकि ये बच्चे इवापोरेशन जल्दी होता है, जल्दी ठंडे हो जाते हैं, तो बच्चे को ढक के रखना, टेम्परेचर मेंटेन करना, इन सब चीज़ों का विशेष विशेष ध्यान देना चाहिए।
और जैसे नहलाने को लेकर के क्या, जैसे शुरुआत में एक दो महीने तक हम लोग चूंकि नवजात की ही बात कर रहे हैं, तो नहलाना क्या क्या प्रक्रिया होना चाहिए, पानी कैसा हो, फिर हमारे यहाँ परंपरा है तेल लगाने और मालिश करने की सुबह शाम खास तौर से, तो और पहले तो काजल भी लगाया जाता था, हालांकि अब ये चीज़ें थोड़ी कम हो गई कि लोग कान में तेल डालते थे काफ़ी मात्रा में और आंख में काजल लगाते थे बच्चे को सुबह शाम तैयार करके।
हाँ,
क्या एक चिकित्सक के रूप में आप परामर्श देंगे हमें?
देखिए, बहुत सही, अगर बच्चे को नहलाया जा रहा है, तेल मालिश की जा रही है तो बिल्कुल ठीक है, जितना साफ स्वस्थ स्वस्थ रहेगा तो बच्चा उतना ही स्वस्थ रहेगा।
जी।
पर कान में तेल डालना, कुछ लोग नाक में तेल डाल देते हैं, कान में तेल डालते हैं, हाँ, काजल लगाना, तो ये सब बिल्कुल अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि ये सब इन्फेक्शन पैदा करते हैं और कान में, नाक में बिल्कुल तेल भी बिल्कुल भी नहीं डालना चाहिए।
जी जी। खास तौर से अगर हल्का सर्दी जुकाम हो गया तो लोग नाक में तेल ऐसे, जी। हम्म हम्म। जी जी। यानी हम लोगों के बचपन में वर्षों से जो चीजें चली आ रही थी, तो हो सकता है उस वक्त भी थोड़ी बहुत दिक्कतें आती हों, लेकिन कोई गौर न करता हो।
बिल्कुल।
कई जो नवजात बच्चे होते हैं डॉक्टर साहब, तो उसमें शारीरिक विकृतियां या जैसे कुछ अंग का असामान्य होने की स्थिति दिखती है। बच्चों को किस तरह, इस तरह की अगर कोई शारीरिक विकृति दिखाई दे तो लोग परेशान हो जाते हैं।
देखिए, कुछ कुछ कंजेनाइटल प्रॉब्लम्स होती हैं, कंजेनाइटल एबनॉर्मेलिटीज़ होती हैं जो बच्चों में होती हैं, जिसके अंदर कंजेनाइटल दिल में दिक्कत हो जाना है ना, कुछ क्रोमोसोमल डिफेक्ट्स होना जिसको हम डाउन सिंड्रोम कहते हैं, तो इस तरह की चीज़ें अब आ, हमारा मेडिकल साइंसेस काफ़ी आगे आ गया है और ये सब चीज़ें जन्म से पहले भी जब बच्चा पेट में होता है तो अगर हम अच्छी जगह दिखा रहे हैं, अच्छे डॉक्टर को दिखा रहे हैं, तो ये सब चीज़ें जन्म से पहले ही पकड़ी जा सकती हैं।
जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म। तो पहले से ही कौन सी सावधानी बरते कि सारी चीजें ठीक ठाक हों?
इसके लिए बेसिकली एक ही चीज़ है कि आप अपने गायनेकोलॉजिस्ट को रेगुलर चेकअप कराते रहें, अपना शुगर कंट्रोल रखें, बीपी कंट्रोल रखें और जब जब वो बुलाएं तब ज़रूर जाएं। कुछ इस तरह की जांचें होती हैं जिनसे ये पता चलता है कि बच्चे में कोई विकार तो नहीं आ रहा है, जैसे डाउन सिंड्रोम है, इस तरह की चीज़ें ये हो सब में तो नहीं होती हैं।
जी।
डाउन सिंड्रोम ऐसी बीमारी, क्रोमोसोमल बीमारी होती है जिसमें बच्चे का विकास शारीरिक रूप से और मानसिक रूप से नहीं हो पाता है।
अच्छा, दो छोटे छोटे सवाल हैं। बहुत सामान्य सी स्थिति होती है कि हर कोई इंतजार करता है कि बच्चा कब चलने लग रहा है और कब बोलने लग रहा है। तो चलने और बोलने की जो सही उम्र है, अवस्था है, वो कैसे पता चले कि बच्चा आपको सुन रहा है, रिएक्ट कर रहा है, और कितने समय तक बच्चे चलने और बोलने लगते हैं चाहिए सामान्य रूप से?
देखिए, जैसे ये माइलस्टोन्स होते हैं बच्चे के और हर एक माइलस्टोन बना है हर समय के हिसाब से।
जी।
फॉर एग्जाम्पल, तीन महीने पे बच्चा गर्दन संभालने लग जाता है।
जी जी। और जैसे दांत भी निकलने की भी एक अवस्था होती है।
हाँ, दांत की अवस्था होती पर वो एक आगे पीछे चलती है, किसी के नौ महीने में भी निकलते हैं, किसी के ग्यारह महीने में, किसी के दस महीने में, तो उससे बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता, किसी को डेढ़ साल पे भी निकलते हैं।
हम्म। जी। हम्म हम्म। जी जी।
देखिए, बच्चा कोई भी होता है आठ महीने पे बैठने लग जाता है, ग्यारह से एक साल के बीच में खड़ा होने लग जाता है और कुछ कुछ बच्चे सवा से डेढ़ साल के बीच में हाथ छोड़ के चलने भी लग जाते हैं।
जी। हम्म हम्म।
पर ये कोई बहुत हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं होता है कि कोई एक साल पे चलेगा, कुछ आगे पीछे भी चल सकते हैं, तो उससे कोई बहुत फ़र्क नहीं पड़ता।
जी जी। बहुत सारी चीज़ें पारिवारिक परिवेश में और कई लोग जितना उसके साथ अभ्यास और वक्त देते हैं इस पर भी निर्भर करता होगा।
बिल्कुल सही, बिल्कुल सही।
और बोलने की सामान्य अवस्था क्या है कि वो छोटे छोटे शब्द बोलने लगे और सेंटेंस वगैरह बनाने लगे।
हाँ, देखिए, जो बच्चा होगा डेढ़ साल बाद वो मोनोसिलेबल वर्ड्स बोलने लग जाता है, फिर ढाई दो साल ढाई साल पे वो सेंटेंसेस बोलने लग जाता है बच्चा।
जी। हम्म हम्म। इस बीच एक कॉल है डॉक्टर साहब।
हमारा नाम एस के राय है।
जी।
गौतम नगर से से बोल रहा हूँ।
जी, अपना सवाल पूछें डॉक्टर साहब से।
ये छोटे बच्चे जब छः सात सात साल के महीने के हो जाते हैं तो उनको दांत निकलने में बड़ी कठिनाई होती है, उसके लिए क्या उपाय है?
देखिए, जो छोटे बच्चे हैं सात छः सात महीने के के बाद किसी किसी बच्चों में दांत निकलने में जो कठिनाई होती है, इसमें विटामिन डी थ्री का प्रयोग करें बस, और कोई बहुत ज़्यादा इसमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं होती।
जी।
विटामिन डी थ्री का प्रयोग करें, ये ये सिरप के रूप में, ड्रॉप्स के रूप में मिलती है अवेलेबल, और उसका प्रयोग करें।
अच्छा, आजकल बरसात के दिन में मच्छर जनित रोग बहुत हो रहे हैं।
देखिए, मच्छर जो हो रहे हैं उसके लिए ऐसी तो कोई दवा नहीं। मच्छर का कारण है कि जो आसपास की गंदगी है, आजकल पानी भर रहा है तो छतों पे जहाँ पे पानी भर जाता है, कूलर रखा हुआ उसमें पानी भर गया, तो साफ सफाई सबसे ज़रूरी है। तो हम अपने आसपास के वातावरण को, अपनी छतों पर अगर हम ध्यान दें तो अगर इस तरह की चीज़ें उसको सफाई रखें, अगर कोई टंकी वंकी इस तरह की चीज़ें हैं तो वहाँ पर उसमें सरसों का तेल डाल दीजिए, डीजल डाल दीजिए।
ठीक है, ठीक है, thank you sir, thank you,
जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपने फ़ोन किया।
thank you.
डॉक्टर साहब, बहुत सारे सवाल श्रोताओं के आए, लेकिन एक बात यह भी है कि हम लोगों ने ख़ास तौर से जो प्रीमेच्योर्ड बच्चे होते हैं, जो समय से पहले जिनकी पैदाइश होती है, तो उनको किस तरह की समस्या आती है जो गार्जियन भी नहीं समझ पाते, ख़ास तौर से उनको देखने को लेकर के उनके दृष्टि से संबंधित।
बहुत अच्छा सवाल है आपका। नवजात बच्चे हैं जो प्रीमैच्योर्ड बच्चे हैं, बेसिकली प्रीमैच्योर्ड बच्चे हैं, कोई भी बच्चा 1.8 बल्कि दो किलो से नीचे है, जिसको नर्सरी में रहा, ऑक्सीजन काफ़ी समय तक रहा, उसको वेंटिलेटर पे रहा, तो उनके आँख में बीमारी होने की बहुत प्रबल संभावना होती है, जिसको हम लोग रेटिनोपैथी और प्रीमैच्योरिटी बोलते हैं।
हम्म हम्म। जी।
तो ये इसके लिए, क्योंकि जब बच्चा छुट्टी हो जाती है तो उसके बारे में पता नहीं चलता सब कुछ सही चल रहा है, सही चल रहा है। और अगर ये बीमारी ऐसी हो जाती है जिसमें आँख की नस सूख जाती है तो आँख की रोशनी चली जाती है।
हम्म हम्म हम्म।
और इसका अगर समय पे सही इलाज हो जाता है, पता चल जाता है, तब तो ठीक है, और अगर समय निकल जाता है तो अगर आँख की नस सूख गई तो उसका इलाज नहीं हो पाता। और कोई भी बच्चा जो 1.8 केजी से कम है, नर्सरी में रहा है, उसको ऑक्सीजन लगी है उसको 24 दिन बाद, बल्कि 20 से एक महीने के बीच में नेत्र रोग विशेषज्ञ से जरूर मिलें और उसकी आंख की जांच जरूर कराएं रेटिनो ऑफ प्रीमैच्योरिटी के लिए।
जी। जी।
ये बहुत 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 आवश्यक है।
जी, तो डॉक्टर साहब, आज हमारे कार्यक्रम का विषय था नवजात शिशुओं से संबंधित बीमारियां और अब बहुत सारे श्रोताओं के प्रश्न आए और हम लोगों ने चर्चा की। उम्मीद है श्रोताओं के लिए बातचीत जो है बहुत उपयोगी साबित होगी। डॉक्टर अमित जैन जी, आप हमारे कार्यक्रम में आए और श्रोताओं की जिज्ञासाओं का समाधान किया। बहुत बहुत शुक्रिया आपका।
धन्यवाद।
इस कार्यक्रम के प्रायोजक Shah maternity and eye hospital private limited, Ramkatora, Varanasi.